मैं डॉक्टर आर पी सिंह आपका अपने YouTube channel doctor Raghav Ayurveda Shakti में स्वागत करता हूँ।
कंटोला एक सब्जी है जो आमतौर पर मानसून के मौसम में भारतीय बाजारों में देखी जाती है। इसमें कई स्वास्थ्य लाभ होते हैं और यही वजह है कि भारतीय उपमहाद्वीप के अलावा अब इसकी खेती दुनिया भर में शुरू हो गई है। इसे टीसलेल, काकरोल, कांकरो आदि नाम से भी जाना जाता है। इसकी मुख्य रूप से भारत के पर्वतीय क्षेत्रों में खेती की जाती है। इसकी बेल का जीवन काल तीन से चार महीनों का होता है। कंटोला का वनस्पतिक नाम मोरमोडिका चरंसिया, जो कुकुरबिटेसी प्रजाति का एक पौधा है। अंग्रेजी में इसे स्पाइनी गार्ड या टीजल गार्ड भी कहा जाता है। कंटोला देखने में करेले के समान होता है और लेकिन यह साइज में करेले से छोटा होता है। इसकी बेल धीरे धीरे बढ़ती है। यह पचाने में हल्का होता है। इसे विभिन्न स्वास्थ्य समस्याओं के इलाज के लिए दवा के रूप में उपयोग किया जाता है। इसमें विभिन्न रासायनिक यौगिक होते हैं जो मानव शरीर के लिए फायदेमंद होते हैं। कंटोला कैलोरी में कम होता है क्योंकि प्रति 100 ग्राम में केवल 17 कैलोरी ही मिलती है इससे। ये फाइबर, खनिज, विटामिन और एंटीऑक्सीडेंट जैसे विभिन्न पोषक तत्वों से भरा हुआ होता है। गर्भावस्था के दौरान कई महत्वपूर्ण स्थितियां पैदा हो सकती हैं। इनमें से एक समस्या न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट्स। कंटोला की ताज़ा हरी पत्ती फली फोलेट, विटामिन बी और सी का अच्छा स्रोत है जो कोशिकाओं के विकास और प्रजनन के लिए आवश्यक होता है। यदि गर्भवती महिलाएं गर्भावस्था के दौरान अपने भोजन में कंटोला को शामिल करती हैं तो यह न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट्स होने की संभावना को कम कर देता है। कैंसर के कारणों में से एक है हमारे शरीर में अत्यधिक विषाक्त मुक्त कणों की मौजूदगी होना। कंटोला में विटामिन सी अत्यधिक होता है जो स्वयं में एक बहुत ही अच्छी और प्राकृतिक एंटीऑक्सीडेंट्स होती हैं। कैंसर की संभावना को कम करने के लिए विटामिन सी हमारे शरीर से अधिक विषैले मुक्त कणों को बेअसर करता है। कंटोला में beta carotene, alpha carotene, lutein और ज़ैंथेन्स जैसे फ्लेवोनोइड्स पाए जाते हैं। ये सभी यौगिक आपकी बढ़ती उम्र के लक्षणों को कम करने में मदद करते हैं। यह आपकी त्वचा को स्वस्थ रखने में भी आपकी सहायता करते हैं। इसके अलावा यह विभिन्न प्रकार के त्वचा रोगों से भी शरीर को स्वस्थ रखता है। इसमें विटामिन ए भी पाया जाता है जो कि अच्छी दृष्टि के लिए बहुत ही आवश्यक होती है। आप अपनी दृष्टि में सुधार करने के लिए इसे अपने भोजन में शामिल कर सकते हैं। इसका सेवन आपकी आंखों के साथ साथ आपके शरीर के लिए भी लाभकारी होता है। कुछ मिनटों के लिए पानी में कंटोला बेल के पत्ते उबालें। कंटोला के बेल के पानी में एक टीस्पून कच्चा शहद मिलाएं और इसका सेवन करें। वायरल बुखार के इलाज के लिए आप इस मिश्रण को पी सकते हैं। बवासीर की बीमारी में आप बवासीर से राहत पाने के लिए औषधीय रूप में कंटोला का उपयोग कर सकते हैं। कंटोला का पाउडर तैयार करें। बवासीर का इलाज करने के लिए एक दिन में दो बार पाँच ग्राम कंटोला पाउडर और पाँच ग्राम चीनी को मिक्स करके इसका उपयोग करें, इससे लाभ मिलेगा।
खांसी एक आम समस्या है जो अचानक बदली जलवायु और वायरल और बैक्टीरिया के कारण बच्चों और वयस्कों में देखी जाती है। यदि आप खांसी से पीड़ित हैं तो आप खांसी को नियंत्रित करने के लिए पानी के साथ एक दिन में तीन बार तीन ग्राम कंटोला पाउडर ले सकते हैं। कोहरे और वायु प्रदूषण के कारण श्वास लेने की समस्या तेजी से बढ़ रही है। श्वास की समस्याओं का इलाज करने के लिए आप इसका सेवन कर सकते हैं। 250 से 500 मिलीग्राम कंटोला रूट पाउडर को एक चम्मच अदरक का रस और एक चम्मच शहद मिलाकर सेवन कर सकते हैं। इसे किसी भी तरह की श्वास लेने की समस्या से तुरंत राहत मिल सकती है। यदि कोई व्यक्ति गुर्दे की पथरी से पीड़ित है तो वह कंटोलों का उपयोग करके गुर्दे की पथरी से राहत पा सकता है। एक गिलास दूध या पानी में 10 ग्राम कंटोला पाउडर मिलाएँ और गुर्दे और मूत्राशय की पथरी को निकालने के लिए रोजाना इसे पिएँ। इससे आपको लाभ मिलेगा। इसमें फाइबर होते हैं जो पाचन को उत्तेजित करने में मदद करते हैं। यह अपच और कब्ज की समस्या का इलाज करने में भी मदद करता है। इसलिए अगर आप अपना पाचन बेहतर रखना चाहते हैं तो कंटोला का सेवन शुरू कर दें। यदि आपको अधिक पसीना आने की समस्या से शर्म महसूस हो रहा हो तो आप हाइपर हाइड्रोसिस से राहत पाने के लिए कंटोला का उपयोग कर सकते हैं। कंटोला पाउडर के साथ स्नान करें। इसे प्राकृतिक स्क्रब के रूप में प्रयोग करें। इससे अतिरिक्त खराब गंध और पसीना आना भी कम हो जाएगा। इसके अलावा इससे आपको चिकनी त्वचा भी मिल जाएगी। कंटोला के नुकसान। कंटोला आपके पाचन तंत्र को खराब कर सकता है, खासकर यदि आप बहुत अधिक मात्रा में कंटोला रस का सेवन करते हैं। इसकी अधिक मात्रा आपके लिए पेट दर्द, दस्त का अनुभव करा सकता है। अगर दस्त या पेट दर्द दो से तीन दिनों तक लगातार रहे तो आप चिकित्सक से जरूर परामर्श लें। इसका प्रभाव रक्त शर्करा के स्तर को कम कर देता है, जो अनियमित मधुमेह वाले लोगों के लिए संभावित रूप से फायदेमंद हो सकता है। लेकिन जो लोग निम्न रक्त शर्करा समस्या से ग्रस्त हैं उनके लिए इनका सेवन अच्छा नहीं है। प्रेगनेंसी या स्तनपान के दौरान इसका सेवन करना लाभदायी नहीं होता, इसलिए आप चिकित्सक के परामर्श के बिना इसका प्रयोग न करें। धन्यवाद।